हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको क्लास सिक्स की Geography का चैप्टर टू करवाऊंगी, ग्लोब, Latitude and Longitude. यानी कि पहले हम ग्लोब के बारे में पढ़ेंगे, फिर Latitude और Longitude को हम समझेंगे। In the previous chapter you have read that our planet Earth is not a sphere, it is a slightly flattened at the north and south poles and the bubble in the middle. अब इसमें क्या बोला गया कि आपने पहले की क्लासेस में पढ़ा है कि जो हमारी अर्थ है, हमारी जो पृथ्वी है, वो गोलाकार नहीं है। ये क्या है? नॉर्थ पोल, ये इसका नॉर्थ पोल है और ये इसका साउथ पोल है। तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल से ये थोड़ी सी क्या है? फ्लैट है, यहाँ से थोड़ी सी फ्लैट है। और जो ये जो बीच में से है ये क्या है? थोड़ी सी उभरी हुई है, ऊपर की तरफ ये उभरी हुई है। तो can you imagine how it it look, क्या आप इमेजिन कर सकते हैं ये कैसी दिखती होगी? You may look at a globe carefully in your classroom. आप अपनी क्लासरूम में इसको देख सकते हैं, गेट एन आइडिया, आप आइडिया ले सकते हैं। Globe is a true model of the earth. Globe जो है एक अर्थ का बिल्कुल वैसा ही उसका दिखने वाला प्रतिरूप है, उसका एक मॉडल है। ग्लोब्स में भी वेयरिंग साइज एंड टाइप, अलग अलग साइज़ के आते हैं, कुछ ग्लोब बड़े आते हैं, कुछ छोटे होते हैं। लेकिन जो बड़े ग्लोब्स होते हैं उनको हम एक जगह से दूसरी जगह ईजिली लेके नहीं जा सकते। पॉकेट ग्लोब्स को हम यूज ईजिली एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सकते हैं। कुछ ग्लोब होते हैं बैलून के जैसे, which can be inflated and are handy carried with easy. The globe is not fix. Globe जो फिक्स नहीं होता उसको हम रोटेट कर सकते हैं, उसको हम स्पिन कर सकते हैं, घुमा सकते हैं। जिस तरह से जो कुम्हार का जो व्हील होता है उसको हम घुमाते हैं, या फिर टॉप या फिर लट्टू होता है, वैसे हम जैसे उसको घुमाते हैं वैसे ही हम ग्लोब को भी घुमा सकते हैं। जो ग्लोब होता है उसमें हम कंट्रीज़, कॉन्टिनेंट्स एंड ओशियंस जो हैं उनके अंदर हम उसका जो करेक्ट साइज़ है वो हम उसके अंदर देखते हैं। ग्लोब के अंदर जितने भी कंट्रीज़ हैं, कॉन्टिनेंट्स हैं, ओशियंस हैं, उनका करेक्ट साइज़ हम उसमें देख सकते हैं। It is a difficult to describe the location of point to sphere like the earth. अब जो बिल्कुल पर्टिकुलर जो है, अगर हमें किसी पर्टिकुलर किसी पॉइंट के बारे में बताना है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है उसमें कि वो जगह अगर हम ग्लोब के अंदर किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट, किसी पर्टिकुलर प्लेस के बारे में बताना हो तो वो हमें पॉइंट आउट करना जो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए उन्होंने क्या करा है, नाउ द क्वेश्चन अराइज, अब यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है, how to locate the place on it. किस तरीके से ग्लोब के ऊपर जो है प्लेसेस जो हैं, जो जगहें हैं, उनको लोकेट किया गया है। अब ग्लोब है उसमें कितनी सारी इंडिया दिखाया गया है, उसके अंदर और भी कंट्रीज़ हैं, इंग्लैंड दिखाया गया है, अमेरिका दिखाया, तो किस तरीके से सारी जगह जो उसमें लोकेट की जाती है इसके बारे में हम आगे समझेंगे। We need certain points, reference and lines to find the location place. इसके लिए क्या करते हैं, इसके लिए जो है कुछ पॉइंट्स, कुछ बिंदु रखते हैं, कुछ इसमें लाइंस वगैरह जो है वो ड्रॉ की जाती हैं, जिससे इसकी लोकेशन जो है हम फाइंड आउट कर सकते हैं। You will notice that a needle is fix through the globe is tilt manner which is called its axis. अब आपने देखा होगा थोड़ी सी ना ये झुकी होती है इधर की साइड, यहाँ पे क्या है ये थोड़ी सी झुकी होती है, यहाँ से ये भी थोड़ी सी ऐसी है, तो ये क्या है, ये इसका एक्सिस है। किसका, जो है ग्लोब के अंदर ही एक्सिस बना हुआ है। लेकिन जो हमारी अर्थ है, अर्थ के ऊपर कोई भी इस टाइप की जो निडल है वो नहीं जाती। देखो यहाँ पे लिखा है कि विच इज़ कॉल्ड एक्सिस, इसको एक्सिस कहा जाता है। और ये दो पॉइंट हैं इसके निडल के, two points on the globe through which the needle passes are poles, north pole and the south pole. अब एक जो ऊपर वाला पोल है, इस वाले पोल को, ये जो पोल है इसको हम क्या बोलते हैं, नॉर्थ पोल। ठीक है, ये वाला जो हमारा पोल है ये हमारा है, और जो नीचे वाला पोल है ये हमारा है साउथ पोल। ठीक है, तो ये उन्होंने बोला कि जो ये दो निडल्स लगी हुई हैं, ये, ये ऊपर वाली जो है ये नॉर्थ पोल की है, ये हमारी साउथ पोल की है, लेकिन अर्थ के ऊपर ऐसी कोई भी निडल नहीं है। जो है ये रोटेट होती है, घूमती है, हमारी अर्थ वेस्ट टू ईस्ट की तरफ घूमती है, लेकिन अर्थ के ऊपर ऐसी कोई भी निडल नहीं है। ये सब क्या है, but remember there is a major difference, real earth has a such needle, no such, ऐसी कोई निडल नहीं है। It moves around its axis, earth जो अपनी एक्सिस पे घूमती है, और which is an imaginary line. अब देखो हमें क्या करना पड़ता है, जो इस ग्लोब है ना, ग्लोब के ऊपर काफ़ी सारी इमेजिनरी लाइंस जो हैं ड्रॉ की जाती हैं, जिससे ये पता चल सके कि कौन सी जगह जो है वो कहाँ पर है। तो अब हम सबसे पहली इमेजिनरी लाइन जो है उसको पढ़ने जा रहे हैं, उसके बाद की आगे की जो इमेजिनरी लाइन्स हैं उनको पढ़ेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहली इमेजिनरी लाइन जो हमें बताई गई है, अनदर इमेजिनरी लाइन रनिंग। देखो अब इन्होंने यहाँ पे ये भी बोला है, जैसे ये जो, ये जो आप देख रहे हो ना, दो निडल देख रहे हो, वैसे तो अर्थ पे ये दोनों निडल नहीं है, लेकिन ये ग्लोब के अंदर है। इससे भी क्या है, हमें पता चल रहा है ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। ठीक है, ये भी क्या है, एक इमेजिनरी है, इमेजिन है। उसके साथ साथ एक और इमेजिनरी लाइन जो है इसमें, वो कौन सी है जो इस ग्लोब को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है, वो कौन सी लाइन है? This line is known as the equator. वो लाइन होती है हमारी इक्वेटर, जिसको भी हम आगे मैं आपको दिखाऊंगी। मैं आपको ये भी बता देती हूँ। देखो ये जो ग्लोब है, ये जो ग्लोब के अंदर आप लाइन देख रहे हो, ये जो लाइन है ये इक्वेटर है। ये ग्लोब को आधा ऊपर और आधा जो नीचे इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर एक इमेजिनरी लाइन, इक्वेटर जो लाइन है, मैं यहाँ पर ड्रॉ कर देती हूँ। मैंने इक्वेटर ड्रॉ कर दिया। अब जितना हिस्सा ग्लोब का ऊपर है उतना ही हिस्सा ग्लोब का नीचे है, इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। और जो अर्थ का जो यहाँ पे, जो यहाँ पे पॉइंट दे रखा है वो है ज़ीरो डिग्री, जिसको आगे आगे अभी हम सीखेंगे समझेंगे। तो आपको सबसे पहले तो यही बात समझ लेनी चाहिए कि ग्लोब के अंदर बिल्कुल सेंटर में जो है एक लाइन जाती है जो इसके पीछे भी जाएगी, ये लाइन होती है इक्वेटर, और इक्वेटर की वजह से ग्लोब जो है टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। ठीक है, और जो इसका ऊपर का पार्ट होता है इस पार्ट को बोलते हैं नॉर्थन हेमिस्फीयर, नॉर्थ है ना इधर, और इस वाले पार्ट को बोलते हैं साउथर्न हेमिस्फीयर। ये आपको याद रखना है कि बीच में हमारी इक्वेटर लाइन होती है, ऊपर वाले पार्ट को नॉर्थन हेमिस्फीयर और नीचे वाले पार्ट को साउथर्न हेमिस्फीयर कहा जाता है, जैसे कि इसमें हमें बताया है। The northern half of the earth is known as northern hemisphere, the southern half is known as the southern hemisphere. They are both equal halves, यानी कि जितना हिस्सा ऊपर नॉर्थन हेमिस्फीयर में है उतना ही हिस्सा नीचे साउथर्न हेमिस्फीयर में इक्वल होता है। Therefore, the equator is an imaginary circular line is a very important reference point to locate places on the earth. तो इसलिए जो इक्वेटर है, ये जो इक्वेटर लाइन है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट लाइन है, जिसकी वजह से जो कोई जगह अगर लोकेट करनी है, पता लगानी है अर्थ पे, तो इससे बहुत आसानी से पता लगा सकते हैं। तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। अब जितनी भी और पैरेलल लाइंस हैं इसकी, उसको क्या बोला जाता है? From the equator up the poles are parallels of latitude are measured in degree. अभी तक मैंने आपको एक लाइन बताई। सबसे पहले हमने इसकी जो निडल्स थी, नॉर्थ पोल साउथ पोल, वो हमने पढ़ा। उसके बाद जो इक्वेटर लाइन थी वो हमने पढ़ा, जिसकी वजह से ऊपर नॉर्थन हेमिस्फीयर नीचे साउथर्न हेमिस्फीयर हो गया। अब हम पढ़ रहे हैं latitudes, parallel of latitudes. Latitudes क्या हैं? जो इक्वेटर के जो बिल्कुल पैरेलल लाइंस होती हैं, ये सभी जो लाइंस हैं, ये सभी लाइंस लैटिट्यूड होती हैं, जो उसके पीछे की तरफ भी होती हैं, जो पूरा एक सर्कल जो है वो बनाती हैं। ठीक है, इस तरीके से पूरा एक सर्कल बनाती हैं सारी। इसी तरीके से इक्वेटर भी पूरा एक सर्कल बनाती है अर्थ के ऊपर। तो ये सारी जो लाइन है, चाहे चाहे वो ऊपर नॉर्थन हेमिस्फीयर में हो, चाहे वो नीचे साउथर्न हेमिस्फीयर में हो, सभी लाइनें जो हैं वो क्या हैं? लैटिट्यूड्स हैं, पैरेलल ऑफ लैटिट्यूड्स है। बीच में हमारा इक्वेटर और बाकी सब ऊपर और नीचे लैटिट्यूड्स हैं। ठीक है, ये सब क्या है? Parallel of latitude. The equator represent the zero. अब जो इक्वेटर है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? देखो ये जो इक्वेटर लाइन है ये रिप्रेजेंट कर रही है ज़ीरो डिग्री को। अब जैसे जैसे इसके ऊपर जाओगे, ये twenty degree, forty degree, sixty degree, eighty degree, और जो ये हमारा पॉइंट है नॉर्थ पोल, ये है हमारा नाइन्टी डिग्री। अभी हम इसको समझेंगे। ऐसे ही जो नीचे अगर हम साउथर्न हेमिस्फीयर में आ जाए तो twenty degree, forty degree, sixty degree, eighty degree, और फिर उसका जो साउथर्न पोल है, जो साउथ पोल है, वो भी हमारा नाइन्टी डिग्री हो जाता है। अभी नाइन्टी डिग्री कैसे हो जाता है? Since the distance from the equator of either the poles is one fourth of the circle round the earth, it will measure of one fourth three sixty degree. तो इसकी वजह से अब जो इक्वेटर का जो डिस्टेंस होता है पोल से, वो होता है टोटल कितना होता है? थ्री सिक्सटी डिग्री का एक रोटेट होता है, इनका जो पूरा सर्कल है थ्री सिक्सटी डिग्री है। लेकिन इस इक्वेटर से लेके चाहे वो नॉर्थ पोल हो चाहे वो साउथ पोल हो, उसका जो डिस्टेंस होता है वो वन फोर्थ होता है इक्वेटर से। इसलिए अगर हम थ्री सिक्सटी डिग्री 360 को अगर हम वन फोर्थ बताया तो फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हमारा 90 डिग्री। तो इस तरीके से जो साउथ पोल और जो नॉर्थ पोल जो होता है वो हमारा 90 डिग्री का होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। As as such all parallels north of the equator are called north latitude, similar all parallels south of equator are called south latitude. यानी कि जो इक्वेटर के ऊपर ये जो नॉर्थ नॉर्थन हेमिस्फीयर में जितनी भी लाइंस होती हैं ये नॉर्थ क्या है, ये नॉर्थ लैटिट्यूड है, और साउथर्न हेमिस्फीयर में जितनी भी लाइंस होती हैं वो साउथ लैटिट्यूड है, ठीक है। ये जो छोटी छोटी बातें हैं ना आपको ये याद रखनी है इसके अंदर। The value of each latitude is therefore followed by either the word north और साउथ, मतलब कि इसको जो अगर हम कहीं पे बताएंगे ना तो नॉर्थ के लिए एन लिखेंगे और साउथ के लिए एस लिखेंगे, ये चीज़ यहाँ पे बोली गई है। अब यहाँ ये बताया गया है, जैसे कि एग्जाम्पल दे रखा है, एक चंद्रपुर है जो महाराष्ट्र में है इंडिया के अंदर, और बेलो हॉरिजॉन जो ब्राज़ील साउथ अमेरिका की यहाँ पे बात हो रही है, दो जगहों का नाम बताया गया है, एक चंद्रपुर और दूसरा Belo Horizonte. Are located on the parallel about 20 degree latitude, but the form of 20 degree north of the equator and the latter is 20 degree south of it. यानी कि इसमें कहने का ये बताया गया जैसे चंद्रपुर जो है वो पड़ता है, जैसे मान लो ये ग्लोब है, ग्लोब के बीच में इक्वेटर है, और इक्वेटर के ऊपर जो नॉर्थ की जो लैटिट्यूड्स हैं यहाँ पर हमारा 20 डिग्री पड़ता है। इसी तरीके से इक्वेटर के जो नीचे जो साउथ हेमिस्फीयर में है ये हमारा साउथ लैटिट्यूड है, ये भी हमारा 20 डिग्री में पड़ता है। तो वो ये कह रहे हैं कि जो 20 डिग्री नॉर्थ है, ये जो 20 डिग्री नॉर्थ है इसमें जो पड़ता है महाराष्ट्र का चंद्रपुर, और जो 20 डिग्री साउथ का है इसमें पड़ता है आ, साउथ अमेरिका का बेलो हॉरिजेंट जो ब्राज़ील में है ये यहाँ पर, यानी कि ये ये भी 20 डिग्री पे है, ये भी 20 डिग्री पे है, लेकिन ये नॉर्थ का 20 डिग्री और ये साउथ के 20 डिग्री पे पड़ता है। इस तरीके से ना पता चल पाता है ग्लोब के ऊपर कि कौन सी जगह कहाँ पर है। इसलिए जो है लाइंस जो हैं ये लोग, या इसमें जो ग्लोब के ऊपर जो लाइंस है इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ की जाती है ताकि जो जगह है उसका पता चल सके। अब आगे लिखा हुआ है इसमें, आगे यहाँ पर कुछ और लाइंस हैं जिसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हमने कौन सी लाइंस पढ़ी, इक्वेटर पढ़ा, इक्वेटर के साथ साथ हमने कौन सी लाइंस पढ़ी, आ, हमने इसके अंदर नॉर्थ लैटिट्यूड पढ़ा और साउथ लैटिट्यूड की जो लाइंस है वो हमने इसमें समझ ली हैं। अब हम कुछ और इंपॉर्टेंट लाइंस हैं इसके अंदर जो हम पढ़ेंगे। आपको मैं इससे बता देती हूँ इस तरीके से, जो बीच में है ये हमारा इक्वेटर है, जैसे कि आप देख रहे हो इक्वेटर से ऊपर ये 23 डिग्री एंड हाफ जो नॉर्थ है उसमें हमारा पड़ता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये भी हमारी एक इम्पॉर्टेंट लाइन है।
इसी तरीके से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, ये हमारा साउथ में पड़ता है, ये भी सेम हमारा 20 डिग्री एंड हाफ साउथ में पड़ता है। ठीक है, कौन सी लाइन है? बीच में हमने इक्वेटर लाइन पढ़ ली थी। अब हमने पढ़ा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और tropic of Capricorn. Tropic of Cancer कहाँ पड़ता है? नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में। और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहाँ पड़ता है? साउथर्न हेमिस्फीयर में। और दोनों ही 23 डिग्री एंड हाफ में पड़ते हैं। ये चीज़ आप समझ ली, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पढ़ लिया, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पढ़ लिया। अब हम पढ़ते हैं आर्कटिक सर्कल। एक है आर्कटिक सर्कल, एक है अंटार्कटिक सर्कल। आर्कटिक सर्कल जो है ये हमारा पड़ता है कहाँ पर? नॉर्थ ऑफ द इक्वेटर, यानी कि नॉर्थ में पड़ता है। ठीक है, आर्कटिक सर्कल हमारा नॉर्थ में पड़ता है, 66 एंड हाफ नॉर्थ है। एंड अंटार्कटिक सर्कल भी हमारा 66 हाफ हमारा साउथ है, यहाँ पर ये पड़ता है। ये चीज़ अब आपको ये एक वन टू जो फोर लाइंस हमें यहाँ पे और बताई गई हैं, ये भी आपको याद रखनी है। Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, Arctic Circle और अंटार्कटिक सर्कल जो हमारे हैं। दो जो है हमारे 23 डिग्री एंड हाफ पे पड़ते हैं, दो हमारे 66 डिग्री एंड हाफ पे पड़ते हैं। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये भी नॉर्थ है, ये भी साउथ है, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम आगे देख लेते हैं heat zone of the earth. अब यहाँ पे ये बताया गया है the mid day sun is exactly overhead last least once a year on the on all latitudes in between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. This area therefore receive the maximum heat and it called torrid zone. ठीक है, अब इन्होंने यहाँ पे हमें क्या चीज़ समझाई है, यहाँ पे इन्होंने हमें ये बताया है कि जो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न वाली जो जगह है, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक, ये क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, और यहाँ इक्वेटर से लेके यहाँ तक ये क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। यानी कि अगर हम इसको पूरा टॉरिड जोन इसको हम देखेंगे, ये पूरा जो इन दोनों को मिला के बन जाता है टॉरिड जोन। और जो ये टॉरिड जोन है इसके बारे में वो ये कह रहे हैं कि इसके ऊपर साल में एक बार ऐसा होता है कि सूरज की बहुत तेज़ किरणें पड़ती हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे जो है वो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। यानी कि गर्मी सबसे ज़्यादा कहाँ होती है साल में एक बार जब बहुत ज़्यादा हीट पड़ती है, वो जो जोन है वो है टॉरिड जोन। ठीक है, जो कि हमारा किससे बन रहा है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से बना है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न दोनों उसके अंदर आ जाते हैं, तो एक जोन बन जाता है टॉरिड जोन। इसके अंदर सबसे ज़्यादा गर्मी होती है क्योंकि सूरज की सीधी किरणें पड़ती हैं। अब हम पढ़ेंगे इसके अंदर दो जोन और पढ़ेंगे, टेम्परेट जोन और फ्रीज जोन। अब जो टेम्परेट जोन है वो कौन सा जोन है? टेम्परेट जोन के अंदर the mid day sun never shine over at any latitude beyond the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. The angle of the sun rays go on decreasing toward the poles As such the area beyond the Tropic of Cancer and the Arctic Circle in the northern hemisphere and the Tropic of Capricorn and the Antarctic Circle in the southern hemisphere have moderate temp-, uh, temperature. These are therefore called temperate zone. अब यहाँ पे इन्होंने ये बताया है कि जो हम अब यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो आपको ऑरेंज वाला पार्ट दिख रहा है साउथर्न हेमिस्फीयर में, और जो ऑरेंज वाला या पिंक वाला पार्ट कह लो जो ऊपर आपको दिख रहा है, अ, नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में, ये वो जगहें हैं जिसको इन, इसमें बोला गया है टेम्परेट जोन। अब इस जगह के ऊपर सूरज की बहुत ज़्यादा जो है किरणें नहीं पड़ती, जिसकी वजह से यहाँ का जो टेम्परेचर है वो कैसा रहता है, यहाँ का जो टेम्परेचर है मॉडरेट टेम्परेचर यहाँ का बताया गया है। तो मॉडरेट टेम्परेचर होता है जो बिल्कुल नॉर्मल होता है, ज़्यादा ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा सर्दी। तो इस जगह पे जो हमारा ऑरेंज वाला पार्ट आप देख रहे हो, इस जगह पे ये हमारा दोनों जो पार्ट हैं ये टेम्परेट जोन में आ जाते हैं। ये नॉर्थन हेमिस्फीयर का टेम्परेट जोन है, ये साउथर्न हेमिस्फीयर का टेम्परेट जोन है, और यहाँ पर जो नॉर्मल जो है वेदर रहता है, ना ज़्यादा मतलब मॉडरेट टेम्परेचर यहाँ पर होता है। अब हम पढ़ेंगे फ्रीज जोन। अब फ्रीज जोन के बारे में इसमें ये बताया गया है कि जो फ्रीज जोन है वो हमारा पड़ता है नॉर्थ पोल। ये जो जैसे कि आप देख रहे हो फ्रीज जोन लिखा हुआ है, ये भी फ्रीज जोन लिखा हुआ है। ये दोनों जगहें जो हैं ये फ्रीज जोन पे पड़ती हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सूरज की जो रोशनी, जो किरणें हैं वो नहीं पड़ पाती, जिसकी वजह से ये बिल्कुल ठंडा रहता है, इसलिए इसको फ्रीज जोन कहा जाता है। यानी कि नॉर्थ पोल वाला पार्ट और ये साउथ पोल के अंदर जो पार्ट पड़ता है, ये दोनों फ्रीज जोन में आ जाते हैं। ठीक है, अब हमने यहाँ पे सारा समझ लिया, लाइंस जो थी उसको समझ लिया। आगे अब एक और लाइन आ जाती है जिसको हम बोलते हैं Longitude. अब ये Longitude क्या होता है, ये जैसे कि आप सामने लंबी लंबी लाइंस देख रहे हैं ना, इनको बोलते हैं Longitude लाइंस। ये सभी लाइंस जो हैं Longitude लाइंस हैं। ठीक है, तो इसको अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। इन Longitude लाइंस के बारे में हम ये पढ़ेंगे। देखो ये जो Longitude लाइंस होती है, ऊपर क्या हमारा नॉर्थ पोल और नीचे क्या हमारा साउथ पोल। तो जो ये लाइंस है नॉर्थ पोल से लेके साउथ पोल तक जो है आपस में एक जो है Longitude बनाती है। ऐसे इसके बैक साइड पे भी ग्लोब के होता है। तो ये सब जो है नॉर्थ से लेके साउथ तक आपस में जुड़ी होती हैं। इसमें इन्होंने ये भी बताया है कि इसके अंदर जो एक मेन लाइन होती है, जैसे कि हमारा जो पहले ग्लोब था, ग्लोब के बीच में क्या था हमारा इक्वेटर था, जिसके ऊपर नॉर्थ लैटिट्यूड थे और नीचे क्या थे उसके साउथ लैटिट्यूड थे। इसी तरीके से जब हम Longitude की बात करते हैं तो इसके अंदर बिल्कुल सेंटर में हमें एक लाइन दे रखी है ये जो लाइन है बिल्कुल हमें सेंटर में दे रखी है और इस लाइन को हम बोलते हैं प्राइम मेरिडियन। ये इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट लाइन होती है। अब मैं आपको ये रफली पहले समझा रही हूँ उसी तरीके से। अब जो ये प्राइम मेरिडियन वाली लाइन है ये भी जो है किस पे है, ज़ीरो डिग्री पे। जैसे कि हमारा पहले हमने देखा था ग्लोब के अंदर जो इक्वेटर था वो भी हमारा कितने डिग्री पे था, ज़ीरो डिग्री पे था। वो उसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा था इक्वेटर। इसी तरीके से Longitude के अंदर भी एक ये लाइन होती है जिसको हम बोलते हैं प्राइम मेरिडियन। प्राइम मेरिडियन भी जो है उसके एक साइड कौन सी लाइंस हैं, अब जो इसके इस साइड जितनी भी लाइंस ड्रॉ हो रही हैं सब ईस्ट Longitude हैं, और जो प्राइम मेरिडियन के इस साइड लाइंस देख रहे हो ये सब क्या है, वेस्ट लॉन्गिट्यूड्स हैं। ठीक है, जिस तरीके से हम ग्लोब के अंदर ऊपर क्या देखते थे, नीचे हमारी साउथ लैटिट्यूड्स होते थे, ऊपर हमारे नॉर्थ लैटिट्यूड्स होते। इसी तरीके से ये सारे क्या हैं, प्राइम मेरिडियन के इस साइड हमारे ईस्ट Longitude है और इस साइड हमारे वेस्ट लॉन्गिट्यूड्स हैं। ये चीज़ आपको जो है समझनी है। उसके बाद यहाँ पर आ जाता है एक चीज़ और मैं आपको इसमें बता देती हूँ। जैसे कि जो आप लाइंस देख रहे हैं जो हमारी इस तरफ हैं, इसको हम बोलेंगे ईस्टर्न हेमिस्फीयर। ईस्टर्न हेमिस्फीयर, जैसे कि हम ग्लोब के ऊपर वाले पार्ट को क्या बोलते थे, नॉर्थर्न हेमिस्फीयर, और नीचे वाले पार्ट को साउथर्न हेमिस्फीयर। इसी तरीके से प्राइम मेरिडियन के इस साइड वाले पार्ट को हम क्या बोलेंगे, ईस्टर्न हेमिस्फीयर, और इस इधर वाले जितनी भी लॉन्गिट्यूड्स हैं इनको हम बोलेंगे साउथर्न हेमिस्फीयर। ठीक है, तो मैं आपको मेन मेन पॉइंट बता रही हूँ जो Longitude में लिखी हुई है, लाइन वाइज मैं आपको नहीं बता रही हूँ। और एक चीज़ इसमें और बताई गई है कि इसका जो डिस्टेंस हम मेजर करते हैं उसका जो यहाँ पे बता रखा है, between them the measure in degrees of longitude each degree is further divided into minutes. यानी कि इसके बीच में जितनी भी डिग्री दे रखी हैं उसको क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं पहले किससे, मिनट से डिवाइड करते हैं और फिर उस मिनट को सेकंड से डिवाइड करते हैं। और एक चीज़ और बताना चाहूँगी, जैसे कि देखो ये जो आप लॉन्गिट्यूड्स देख रहे हैं, ये लॉन्गिट्यूड्स यहाँ पर जो इसका डिस्टेंस, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जो यहाँ पर है वो जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे इनका जो आपस आगे का जो डिस्टेंस है वो धीरे धीरे कम हो जाता है और नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे जाके ये लाइंस जो हैं आपस में मिल जाती हैं। नीचे डिस्टेंस ज़्यादा है लेकिन जैसे जैसे ये लाइंस आगे बढ़ती जाएंगी इनका डिस्टेंस कम होता जाएगा। यही सब जो है आगे इन सब में बताया गया जो मैं अभी आपको क्लियर कर रही हूँ। एक चीज़ तो ये हो गई कि इनका डिस्टेंस Longitude का आगे जाके कम हो जाता है। आगे इसमें लिखा हुआ है, देखो जैसे यहाँ लिखा हुआ distance between them decrease, decrease हो जाता है, ज़ीरो हो जाता है जब तक वो पोल्स तक पहुँचती हैं और वहाँ पे जाके वो मीट हो जाती हैं। अब लिखा हुआ है unlike parallels of latitude are meridian are equal length. अब इन सब की जो लेंथ होती है वो क्या होती है, इक्वल होती है, सब एक ही लेंथ की होती हैं। अब यहाँ पे ये बताया गया है कि जो इसका, अ, बीच में जो है इनका एक जो यहाँ पे बताया गया है यहाँ पे ये बताया गया है कि जो ग्रीनविच है यहाँ पे count should begin from the meridian. अब जो ये जो बीच में प्राइम मेरिडियन रखा गया था ना, ये कैसे रखा गया था, ये कहाँ से काउंट किया गया था, ये ग्रीनविच से। Where the British Royal Observatory is located, जहाँ पे ब्रिटिश रॉयल की ऑब्जर्वेटरी लोकेटेड थी, वहाँ पर जो ग्रीनविच से यहाँ पे ये मेरिडियन जो लाइन आप देख रहे हो प्राइम मेरिडियन, इसको जो बनाया गया था और इसको प्राइम मेरिडियन का नाम दिया गया था। इसकी भी जो वैल्यू ज़ीरो डिग्री, जैसे कि आपको मैं बता चुकी हूँ, और it is count 180 degree eastward as well as 180 degree westward. और जो ये भी जो है इसके अंदर 180 डिग्री जो है prime meridian 180 degree meridian divided the earth into two equal halves. इसको भी इसने दो इक्वल हाफ्स में जो डिवाइड कर दिया। कौन कौन सा, ईस्टर्न हेमिस्फीयर इधर वाला और ये वेस्टर्न हेमिस्फीयर में इसको डिवाइड कर दिया। Therefore the longitude of place is followed by the letter E. इधर वाले पार्ट को लेटर ई से करते हैं और इधर वाले पार्ट को लेटर डब्ल्यू से जो है बताया जाता है। However, interested or not to 180 east and 180 degree west meridian are on the same line. Same line पे ही 180 डिग्री ईस्ट होता है और 180 डिग्री वेस्ट होता है। Now look at the grid of the parallel of latitudes of, uh, latitudes and meridians of longitude on the globe. अब इसके ऊपर बताया गया कि देखो क्या बन गया, लॉन्गिट्यूड्स, ये लॉन्गिट्यूड्स ड्रॉ रखे हैं और ये लैटिट्यूड्स ड्रॉ रखे हैं, तो इससे क्या बन रही है, ये ग्रिड बन रही है जो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है। ये देखो, तो इससे ये ग्रिड बन रही है और ग्रिड से ही जो है वो पता चल पाता है कौन सी जगह जो कहाँ पर है। जैसे कि इन्होंने एग्जाम्पल दे रखा है, जो दाबरीन असम है वो सिचुएटेड 26 डिग्री वो नॉर्थ है, और अगर उसको देखा जाए लैटिट्यूड के ऊपर तो 26 डिग्री नॉर्थ है, अगर उसको Longitude में देखा जाए तो 90 डिग्री वो ईस्ट में पड़ता है। तो किस तरीके से यहाँ बताया हुआ है कि मान लो यहाँ पे नॉर्थ का जो है हमारा लैटिट्यूड वो हमारा कहाँ पड़ता है, ये पड़ता है नॉर्थ का लैटिट्यूड। मान लो ये 26 डिग्री हमारा यहाँ पे पड़ रहा है, ठीक है, ये जो लैटिट्यूड जा रहा है ये हमारा 26 डिग्री मान लो यहाँ पे पड़ रहा है, ये हमारा, अ, नॉर्थ का लैटिट्यूड है 26, और यहीं से जो है हमारा Longitude भी जा रहा है 90 डिग्री का, यानी कि दोनों जगहें जो है दोनों और एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है और यहीं पर जो है वो जगह हमारी असम में पड़ती है, ठीक है। तो ये हमारा Latitude, Longitude, लॉन्ग, Latitude का हो गया, ये हमारा Longitude का हो गया। तो इस तरीके से जो है, अ, ग्रिड के अकॉर्डिंग जो है ग्रिड को देख के यहाँ पर ग्लोब में जो है जगहें जो है यहाँ पे पॉइंट किया जाता है। इसी तरीके से इन्होंने यहाँ पर बता रखा है, इस लाइंस को इन्होंने Longitude ले रखा है और इन लाइंस को इन्होंने लैटिट्यूड्स ले रखा है। देखो इसी लाइन से इन्होंने ये बता रखा है। अब जैसे कि मान लो यहाँ पर एक है, the understand it is clearly draw equidistant verticals and horizontal line of paper label at the vertical row. अब यहाँ पे उन्होंने 1 2 3 4 नाम दे दिया, यहाँ पे A B C D E नाम दे दिया, और जो बीच में अल्फ़ाबेट दे दिए वो क्या दे दिए उन्होंने, स्मॉल अल्फ़ाबेट्स दे दिए। अब इससे ये पता चल रहा है, ये पॉइंट हो रहा है randomly on points where This horizontal and vertical line intersect each other. देखो यहाँ से ये लाइन इसको ऐसे, ये Longitude और ये Latitude आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहा है। क्या पॉइंट बन रहा है यहाँ पर? ए बन रहा है। ऐसे ही यहाँ पे फोर का, और यहाँ पे भी ये कौन सा Latitude जा रहा है? ये बी का Latitude जा रहा है, और यहाँ पे क्या पॉइंट बन रहा है? ई। इस तरीके से जो है ग्लोब के ऊपर प्लेस जो है लोकेट किए जाते हैं। आगे टाइम आ जा, आगे जो है इसमें Longitude एंड टाइम, यानी कि हमें Longitude के साथ आगे जो है टाइम बताया गया है, यानी कि Longitude भी और टाइम भी हम इसमें देखेंगे। The best mean of measuring time is the movement of the earth. The सबसे जो सही तरीका होता है टाइम को, डिस्टेंस को मेंटेन करने का, वो होता है पृथ्वी, चंद्रमा एवं ग्रह को जो गति होती है, यानी कि किस किस की, अर्थ की, मून की और प्लैनेट्स की जो गति होती है। अतः स्वाभाविक है कि वो क्या है, the sun regularly rises and set every day. जो सूरज तो रोज़ निकलता है और रोज़ ही वो डूबता है। And naturally it is the best time keeper throughout the world. ये जो सबसे सही तरीका होता है टाइम का पता लगाने का। Local time can be reckon on the shadow cast by the sun, which is the shortest at noon and the longest at sunrise and sunset. जब सूरज सुबह निकलता है जब, तो उस टाइम में क्या होती है, शेडो जो है वो बहुत छोटी होती है, लेकिन नून में जैसे सूरज की रोशनी तेज होती है, सनसेट का टाइम होता है, तो उस टाइम क्या होती है, जो शेडो है वो बहुत लॉन्गेस्ट हो जाती है, बड़ी हो जाती है। When the prime meridian on Greenwich has the sun in the highest point in the sky, all the places lo-, uh, along the meridian will have the midday or noon. अब यहाँ पे ये बताया गया है, जैसे कि ये सर्कल है, मैं आपको यहाँ पे भी इन्होंने दिखा रखा है ग्रीनविच। देखो ये जो है ना, ये पूरा का पूरा इन्होंने पूरा मैप दे रखा है। इस मैप के बिल्कुल बीच में आप देख रहे हो ये ग्रीनविच है। इस ग्रीनविच के ऊपर जब सूरज की सीधी रोशनी पड़ती है तो इस टाइप, इस तरीके से इन्होंने जो टाइम है वो सन के अकॉर्डिंग जो डिसाइड हुआ था टाइम। अब जब सन की रेज जब इसके ऊपर ग्रीनविच के ऊपर पड़ती है तो उस समय यहाँ पे जितनी भी कंट्रीज़ होती हैं ग्रीनविच के ऊपर जितनी भी कंट्रीज़ है, तो उस समय यहाँ पे उस टाइम पे वहाँ पे ट्वेल्व ओ क्लॉक होते हैं, ठीक है। उस समय यहाँ पे क्या होते हैं, बारह बजे होते हैं। अब यहाँ पे अगर हम ग्लोब के हिसाब से सीखें तो ये जो प्राइम मेरिडियन ग्रीनविच पे है ये जो उधर, तो यहाँ पर जितने भी कंट्रीज़ हैं यहाँ पे क्या टाइम हो जाएगा, ट्वेल्व ओ क्लॉक हो जाएगा। अब ग्रीनविच से जितनी भी जो साइड्स हमारी ईस्ट या फिर ईस्टर्न हेमिस्फीयर में पड़ती हैं, वो जो टाइम है वन वन आवर जो है वो आगे जाता जाता है। जैसे कि यहाँ पे अभी ट्वेल्व ओ क्लॉक हो रहा है ग्रीनविच में, तो उसके आगे फिफ्टीन डिग्री का, देखो यहाँ से लेके मैं आपको एक चीज़ और दिखा देती हूँ यहाँ पर।
अब ये देखो, ये बीच में प्राइम मेरिडियन है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो यहाँ पे इन्होंने हमें दे रखा है, यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ, ये इसके बाद आता है तीस डिग्री, लेकिन उससे पहले क्या आएगा, पंद्रह डिग्री आएगा ना। तो ये जब जैसे जैसे पंद्रह पंद्रह डिग्री आगे आगे बढ़ता जाता है, वन वन आवर का जो टाइम है वो आगे की तरफ बढ़ता जाएगा। अगर यहाँ पे ग्रीनविच पे बारह बज रहे हैं तो यहाँ पे पंद्रह डिग्री आगे क्या बज रहा होगा, वन ओ क्लॉक, फिर फिफ्टीन डिग्री आगे टू ओ क्लॉक, फिर फिफ्टीन डिग्री आगे थ्री ओ क्लॉक, फिर फिफ्टीन डिग्री आगे फोर ओ क्लॉक। इसी तरीके से अगर हम वेस्ट की तरफ जाएँ, अगर यहाँ पे ट्वेल्व ओ क्लॉक हो रहे हैं तो फिफ्टीन डिग्री पहले क्या होगा, इलेवन ओ क्लॉक, फिर उसके फिफ्टीन डिग्री पहले होगा टेन ओ क्लॉक, फिर फिफ्टीन डिग्री पहले नाइन ओ क्लॉक। तो वेस्ट की साइड अगर हम जाएंगे तो टाइम हमारा क्या होता जाएगा, डिक्रीज़ होता जाएगा। अगर हम ईस्ट की तरफ आगे जाते जाएंगे तो हमारा टाइम इंक्रीज़ होता जाएगा वन वन आवर। तो यही चीज़ जो है इसके अंदर यहाँ पर जो है ये पूरी बात समझाई गई है। सेम चीज़ यहाँ पे जो मैंने आपको बताया है वो सब यहाँ पर यही लिखा हुआ है। अब आगे हम देख लेते हैं स्टैंडर्ड टाइम। अब हर जगह का ना एक स्टैंडर्ड टाइम रखा जाता है। जो चीज़ यहाँ लिखी है आपको बता देती हूँ मैं कि जैसे अब इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर आप देख रहे हो ये eighty two and half east के ऊपर एक ये स्टैंडर्ड टाइम दिया हुआ है और ये जो स्टैंडर्ड टाइम है पूरे इंडिया का सेम है। अगर यहाँ पर अगर फोर ओ क्लॉक हो रहे हैं तो इस साइड में भी जितनी भी स्टेट्स हैं या इस साइड में जितनी भी स्टेट्स हैं वहाँ पे भी सब फोर ओ क्लॉक ही होंगे। तो इंडिया का जो है एक स्टैंडर्ड टाइम रखा गया है, ठीक है, यही चीज़ जो यहाँ पर बताई गई है, ठीक है। लेकिन लास्ट में, चैप्टर के लास्ट में एक बात यहाँ पे बताई गई है कि जैसे कि रशिया है, अब रशिया मान लो इस टाइप से ऐसे है, मान लो इस तरीके से रशिया है, तो there are as many as eleven standard time. यहाँ पर देखो इंडिया के अंदर एक ही स्टैंडर्ड टाइम रखा गया है और वो पूरा इंडिया में सेम होता है, लेकिन रशिया में ऐसा नहीं, रशिया बहुत बड़ा है इसलिए उसमें इलेवन स्टैंडर्ड टाइम्स रखे गए हैं। यानी कि इसमें अगर मैं इलेवन लाइन ड्रॉ कर दूँ तो इलेवन स्टैंडर्ड टाइम रशिया के अंदर होते हैं। अगर यहाँ पे मान लो एग्जाम्पल के लिए अगर यहाँ पे नाइन ओ क्लॉक हो रहे हैं तो हो सकता है कि यहाँ पे एट हो, यहाँ पे सेवन या सिक्स, यहाँ पे यहाँ पर आपका टेन हो। ये मैं आपको एग्जाम्पल बता रही हूँ कि रशिया के अंदर इलेवन स्टैंडर्ड टाइम रखे गए हैं। पूरे रशिया में एक टाइम नहीं होता क्योंकि रशिया बहुत बड़ा है, इसलिए वहाँ का जो है अगर इस जगह पर कुछ जो भी टाइम हो रहा है, यहाँ पे मान लो इस जगह पे अगर फोर ओ क्लॉक हो रहे हैं तो हो सकता है इस जगह पर ट्वेल्व ओ क्लॉक हो रहे हो। तो ये रशिया का मैंने आपको बता दिया। स्टैंडर्ड टाइम क्या होता है वो भी मैंने आपको बता दिया कि हर जगह पे हर एक कंट्री का एक स्टैंडर्ड टाइम होता है। जैसे हमारी इंडिया में एक ही स्टैंडर्ड टाइम है तो पूरी इंडिया में सेम टाइम रहता है, लेकिन रशिया में ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे समझाई गई है। Kabir lives in a small town near Bhopal. Kabir, Kabir जो है वो एक स्मॉल टाउन भोपाल के पास रहता है। He tells his friend Alok.
वो अपने फ्रेंड को बोलता है कि आज रात वो नहीं सो पाएगा क्योंकि जो उसका जो मैच है वो आ रहा है जो इंडिया और इंग्लैंड के बीच में है, जो इंग्लैंड में दो बजे स्टार्ट होगा लेकिन इंडिया में वो सेवन थर्टी स्टार्ट होगा, क्योंकि इंडिया और इंग्लैंड के बीच में five hours thirty minutes thirty minutes का डिफरेंस है। ठीक है, वहाँ पर नून दोपहर के दो बज रहे होंगे तो यहाँ पे शाम के सेवन थर्टी हो रहे होंगे। तो इस तरीके से ना एक स्टैंडर्ड टाइम रखा जाता है। तो यहाँ पर।